Hello everybody, good evening. Welcome to the session. Welcome to Unacademy Sapiens YouTube channel. This is Dr. Pranali Mishra और आज करने जा रहे हैं हम previous year questions animal kingdom के। हम डेली रात को आठ बजे पीवाईक्यू सॉल्व करते हैं क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से रिपीटेड होते हैं। तो therefore it is very mandatory to solve this questions. Before I start with the session, क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि मैं लाइव हूँ? एम आई लाइव? ऑडिबल हूँ? विजिबल हूँ? सब कुछ बढ़िया है? क्या मैं session स्टार्ट कर सकती हूँ? ऑल राइट, ठीक है, तो आज का session मैं शुरू करती हूँ। So I am Dr. Pranali Mishra, NEET UG biology educator on Unacademy with more than five years of teaching experience. Uh, मैंने सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा बच्चों को मेंटोर किया है और ये मेरा रेफरल कोड है। आप ये रेफरल कोड यूज़ कर सकते हैं, Dr. Pranali LIVE. इससे आपको क्या मिलेगा? टेन परसेंट ऑफ मिलेगा if you take the subscription, and even आप अपने फ्री क्लासेस भी आप इससे अनलॉक कर सकते हैं, ठीक है। और अभी अगर आप आइकॉनिक Subscription रहते हैं तो आपको हार्ड कॉपी मिलती है नोट्स की, और अगर आप प्लस का Subscription लेते हैं तो आपको क्या मिलेगा? आपको ऐप में ही नोट्स और मॉड्यूल्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये अभी है and this offer is valid till eighteenth, है ना? बिल्कुल। अगर आप मतलब ट्वेल्व मंथ का, एटीन मंथ का या ट्वेंटी फोर मंथ का आइकॉनिक Subscription लेते हैं तो ही ये चीज़ एप्लीकेबल है, ठीक है। ये कुछ बैचेस स्टार्ट होने वाली है ट्वेंटी एट्थ जुलाई से, that is for from tomorrow. आप इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और NEET UG 22 और NEET UG 23 की, और अपनी नीट जर्नी बढ़िया तरीके से शुरू कर सकते हैं। मैं भी प्लस पर पढ़ा रही हूँ, you can even join my plus batches. और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा लिंक है प्रोफाइल का, आप मुझे फॉलो करके मेरी बैचेस को भी फॉलो कर सकते हैं। और ट्वेल्व मंथ के Subscription पे टू मंथ और ट्वेंटी फोर के पे भी टू मंथ अभी Subscription फ्री है। और फोर्टीन और फिफ्टींथ अगस्त को हमारा Unacademy Prodigy होने वाला है, so you can be part of that as well. तो चलिए आज हम Animal Kingdom के एमसीक्यू करने वाले हैं, पीवाईक्यूज करने वाले हैं, तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं animal kingdom. Are you all ready बेटा? क्या आप लोग रेडी हैं? चलिए क्वेश्चन वन से शुरू कर दीजिए, फिर क्वेश्चन वन से शुरू कर दीजिए। Important characteristic that hemichordates share with chordates, दोनों में क्या कॉमन है?
कॉर्डेट्स में और हेमी कॉर्डेट्स में क्या कॉमन है ये आप लोगों को बताना है। बिल्कुल बता दीजिए। हाँ, क्वेश्चन नंबर वन से बेटा आप स्पीडीली शुरू करते हैं। तो दोनों में ही क्या है? Very good, let me check the comment box for the answer. First का आंसर हो जाएगा बी, है ना, कि फेरिंग्स होगी with gill slits. Next, which among these is the correct combination of aquatic mammal? इसमें से एक्वेटिक मैमल कौन कौन से हैं ये आपको बताना है कि एक्वेटिक मैमल कौन कौन से हैं। सेकंड का क्या आंसर हो जाएगा बेटा? अपने अपने ग्रुप्स पे इन्फॉर्म कर दो कि मैम लाइव है ताकि बच्चे आ जाएं, है ना। तो वेल, डॉल्फिन और सील ये क्या है? एक्वेटिक मैमल्स हैं। हॉर्स का ऑर्डर कौन सा है? What is the order of the horse? Horse का ऑर्डर क्या होगा? Very good. What will be the order of the horse? ये 2017 का क्वेश्चन है बिल्कुल। हाँ, so the order of the horse is going to be very good, amazing. हाँ, इट इज विल बी, हाँ बहुत अच्छा आंसर कर रहे हो बेटा, ऐसे ही आंसर करते रहना है बिल्कुल। हाँ, it is a Perissodactyla. Next, in case of poriferan the spongocoel is lined with flagellated cell called. कौन से फ्लैजिलेटेड सेल से पोरीफेरा की स्पॉन्जोसील क्या होती है? लाइन होती है। तो कौन से सेल्स होते हैं वो? These cells are choanocytes. इन सेल्स को हम क्या बोलेंगे? These cells will be known as choanocytes. Next, correct statement बताना है आपको इन चारों में कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Which of the following statement is correct? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा? बिल्कुल, हम्म, वेरी गुड। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा? विदाउट एक्सेप्शन बताना आपको, बिल्कुल विदाउट एक्सेप्शन। कि देखो जरूर ऑल साइक्लोस्टोम्स के पास जॉज और पेयर्ड फिन्स नहीं होते हैं। मैमल कोई कोई से ओवीपैरस भी हो सकते हैं, ठीक है। इसका कितने चेम्बर्ड हार्ट रहेगा? ऑल रेप्टाइल नहीं, क्रोकोडाइल का कहाँ रहता है, ठीक है। और सब में ओपरकुलम नहीं है। Not shared by birds and mammal. Bird और मैमल कौन सी चीज़ शेयर नहीं करते हैं? बर्ड और मैमल कौन सी चीज़ शेयर नहीं करते हैं? तो बर्ड अपने ओवीपैरस होते हैं, ये क्या करते हैं बेटा? ये एग ले करते हैं। और जो अपने मैमल्स हैं, जो हम लोग हैं, हम वीवीपैरस हैं, हम डायरेक्ट बेबी को बर्थ देते हैं, तो ये कॉमन नहीं है। ट्रू फॉर ग्रुप, कौन सा ट्रू है आपको ये बताना है। Which one is true?
बताइए कौन सा ट्रू होगा? बिल्कुल, तो जो कार्टिलेजिनस फिशेस होती हैं बेटा, उनका जो एंडोस्केलेटन रहता है, है ना, कॉन्ड्रीइक्थाइस का जो एंडोस्केलेटन रहेगा वो कार्टिलेजिनस रहेगा, तभी उसको कॉन्ड्रीइक्थाइस बोलते हैं। ऑस्टी इक्थाइज होगा मतलब बोनी रहेगा। इसको मैं फर्दर और एक्सप्लेन करूंगी। देखो फाइलम कॉर्डेटा में बोथ है, जॉलेस वर्टिब्रा भी है और जॉ वर्टिब्रेट्स भी है, है ना। तो जरूरी नहीं है कि सिर्फ अपर एंड लोअर जॉ वाले जॉलेस भी होते हैं। फिर जो क्रोकोडाइल है वो भी क्लास रेप्टेलिया का है और उसके पास चार चेम्बर्ड हार्ट थे, तो ये मतलब एक्सेप्शन हो सकता है। और वही बात है बेटा कि डक बाइल्ड प्लेटिपस और स्पाइनी एंटीटर ऐसे मैमल है जो ओवीपेरस है, तो ये भी हंड्रेड परसेंट ट्रू नहीं है। Question number eight, not present in phylum Arthropoda. Phylum Arthropoda में क्या नहीं है? जॉइंट अपेंडेजेस है क्या? बोलो हाँ। काइटिनस एक्सोस्केलेटन है क्या? बोलो हाँ। और मेटामेरिक सेगमेंटेशन है क्या? हाँ। तो कौन सी चीज नहीं है? जो पैरापोडिया है ये क्या होती है? लेटरल अपेंडेजेस होती है। ये सिर्फ और सिर्फ एनालिड्स में मिलती है, वो भी उनमें जो स्विमिंग करते हैं, जो एक्वेटिक होती है, स्विमिंग करने में मदद करती है। Question number nine, body with mesh work of cell, internal cavity lined with food filtering flagellated cell and indirect development is the characteristic of. ये सारा किसका कैरेक्टरिस्टिक है? तो सीधी बात है बेटा, मैश वर्क ऑफ सेल से मतलब है cellular level of body organisation. और ये जो फ्लैजिलेटेड सेल्स की बात कर रहे हैं यही तो है हमारे कोएनोसाइट्स। डेवलपमेंट भी इनडायरेक्ट होता है, इसमें लार्वा रहता है ना, एम्फी ब्लास्टूला, पेरेनकाइमुला, तो इसका मतलब है यहाँ पे पॉरीफेरा के बारे में बात हो रही है। मेटाजेनेसिस रेफर्स टू, मेटाजेनेसिस क्या होता है? तो मेटाजेनेसिस सबसे पहले तो सिलेंट्रेट्स में देखा जाता है, जहाँ पर दो फॉर्म होते हैं, पॉलिप और मेड्यूसा। तो जब पॉलिप फॉर्म मेड्यूसा में कन्वर्ट हो जाता है एसेक्सुअली, आपको याद करवाई थी ना ट्रिक, पम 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 मतलब पॉलिप से मेड्यूसा बनेगा एसेक्सुअली। इसको हम अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन बोलते हैं between sexual and asexual phase. और मेड्यूसा से भी पॉलिप बनता है पर वो सेक्सुअली बनता है। <coughs> A jawless fish which lays egg in fresh water and whose amniotes larvae form after metamorphosis return to the ocean. ये कौन से हैं? ठीक है, very good Geetika, Sneha, Kajal, Kashish, Nikita, Siya, Manju, mine, Pankaj, Anupama, Janvi, Piyali, Pooja, Snigdha, Anuj, Manteshwar, Deepali, Piyali, Gunjan, Anu, Vipla, Sakshi, Manikyam, Gayatri, Siya, Anuj, Darshan, Pooja.
Satya very good, Manish बहुत अच्छे, दीपक, चिरांशी, शिवांशु, नेहा बहुत अच्छे। तो the answer will be Petromyzon. Petromyzon क्या करता है? It is lamprey. कौन सी क्लास को बिलोंग करेगा? साइक्लोस्टोमेटा को करेगा। किसकी? फाइलम कॉर्डेटा की। ये जॉलेस फिश होगा जो क्या करेगा? ले करेगा egg in the fresh water, ठीक है। और जैसे एग हैच होगा है ना, उसके बाद तीन वीक्स बाद ये क्या करेगा? माइन्यूट जो ट्रांसपेरेंट लार्वा है, एमनोसीट्स निकलेंगे। फिर ये क्या करेंगे? फिर अपने वहाँ पे चले जाएंगे, सी में चले जाएंगे, माइग्रेट कर लेंगे, इसको स्वम्पिंग बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आ जाइए। Which of the following endo endoparasite of human does not show viviparity? Viviparity नहीं शो करता, मतलब ये पूछ रहा है कि एग दे रहा है, है ना, डायरेक्ट बेबी, मतलब एग दे रहा है, बेबी प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। प्रीवियस ईयर में आया हुआ है, ऑल्दो एनसीईआरटी में नहीं है। It is Trichinella spiralis. ये निमेटोड पैरासाइट होता है जो क्या शो करता है? वीवी पैरिटी शो करता है, मतलब एग नहीं देगा, यंग वन को बर्थ देगा। ये ह्यूमन के स्मॉल इंटेस्टाइन में रहता है, जहाँ पर फीमेल एग रिलीज करती है, लार्वे बनते हैं। लार्वे क्या करते हैं? इंटेस्टाइन में छेद वेद करने लगते हैं, डायरिया, नोजिया, पेन, फीवर वगैरह आने लगता है। और कैसे स्प्रेड होता है? अगर आप प्रॉपरली कुक्ड फूड नहीं खाओ तो। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कौन सा सही है विदाउट एक्सेप्शन? विदाउट एक्सेप्शन कौन सा सही है? शुरू करते हैं यहीं से बेटा। तो एक्चुअल में ये क्वेश्चन में थोड़ी सी गड़बड़ियां हैं, मैं एक्सप्लेन करूंगी आपको कैसे। देखो, सबसे पहले तो जो साइक्लोस्टोम्स हैं इनमें ना पेयर्ड अपेंडेजेस नहीं होती हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़, जब आप आ जाओगे इस पे तो जो स्किन होती है ना इसकी ग्लैंडुलर नहीं होती है। एव की मॉइस्ट भी नहीं होगी स्किन और ग्लैंडुलर भी नहीं होगी, तो ये भी करेक्ट नहीं है। फिर अगर हम मैमल पे आते हैं, प्रीन ग्लैंड होती है पर टेल के बेस पे होती है वो, ठीक है। फिर उसके बाद जो प्रोटोथेरियन मैमल होते हैं उनके ईयर पिन्ना नहीं होते हैं, यहाँ पे लिखा है कि पिन्ना होता ही है। फिर अगर आप कॉन्ड्री इक्थाइस की बात करेंगे तो गिल्स विदाउट ओपरकुलम तो है इसमें, है ना, लेकिन चाइमेरा एक ऐसा कॉन्ड्रिक्थाइज है जिसमें है, तो ये वाला क्वेश्चन बेटा गलत है ना, सभी के एक्सेप्शन है। Which of the following is not viviparous? Viviparous नहीं है, मतलब ओवीपैरस है, एग ले करता है, तो it is platypus, it is platypus जो क्या करता है, एग ले करता है, ठीक है ना बेटा। गलत था वो वाला क्वेश्चन है ना, मैंने आपको बता दिया क्यों गलत है, ठीक है।
वेरी गुड। नेक्स्ट पे आ जाओ, इट इज अ प्लेटिपस, है ना। तो प्लेटिपस क्या होता है हमारा? ऑर्निथोरिंकस, डक बाइल्ड प्लेटिपस, ये एग लेइंग मैमल होता है जो ऑस्ट्रेलिया में, तस्मानिया में मिलता है, ठीक है। पानी में रहता है, एग ले करता है, दो एग एक साथ ले करता है, ठीक है। Next, which of the following characteristic is mainly responsible for diversification of insect on land? Diversification के लिए कौन जरूरी है? ठीक है, मतलब इंसेक्ट इतने ज़्यादा लैंड पे प्रेजेंट है, आपको पता है कि सेवेंटी परसेंट एनिमल जो इंसेक्ट ही हैं, क्यों, ऐसा क्या है उनके पास? तो बेटा उनके पास एक्सोस्केलेटन है जो किसका बना हुआ है, क्यूटिकल का बना हुआ है, जिसके वजह से इंसेक्ट्स लैंड पे रह पा रहे हैं और इतना ज़्यादा स्प्रेड हो पा रहे हैं। ये उसको प्रोटेक्शन देता है, सपोर्ट देता है और डेसिकेशन को प्रिवेंट करता है। Question number sixteen, select the taxon mentioned that represents both marine and fresh water species. Marine को भी बता रहा है, फ्रेश वाटर को भी बता रहा है, ऐसा कौन है? ठीक है, तो अब क्या होता है कि जो निडेरिया है, इसको देखो, निडेरिया मेनली क्या होते हैं, एक पानी में तो रहते हैं, मोस्टली मराइन होते हैं, मतलब सॉल्टी वाटर में रहेंगे, समुद्र के पानी में रहेंगे। लेकिन अगर आप देखो हाइड्रा, तो ये फ्रेश वाटर है। तो जो सिलेंट्रेट्स होते हैं, जो निडेरियंस होते हैं, ये मराइन और फ्रेश वाटर स्पीशीज दोनों को रिप्रेजेंट करते हैं। लेकिन जो टीनोफोरा है, सिफेलोकॉर्डेटा है और इकाइनोडर्मेटा है बेटा, दे आर एक्सक्लूसिवली मराइन, है ना। बहुत अच्छा आंसर कर रहे हो बेटा, एक और बार सबको शाउट आउट दूंगी मैं। कंप्लीटली लैक्स सेल वॉल, इसमें बिल्कुल भी चांसेस नहीं है सेल वॉल होने के। तो आपको भी पता है बेटा कि जो हमारा ये होता है, क्या बोलते हैं, एनिमल, एनिमल में कभी भी सेल वॉल नहीं होती। तो जो सी फैन है जॉर्जोनिया, ये किंगडम एनिमेलिया को बिलोंग करता है और इसके पास बिल्कुल भी क्या होगी, सेल वॉल नहीं होगी, इसके पास सेल वॉल नहीं होगी। नेक्स्ट पर आ जाओ। नेक्स्ट क्या पूछ रहा है बेटा, planaria possess high capacity of, planaria के पास किस चीज़ की हाई कैपेसिटी है? तो प्लेनेरिया के पास हाई डिग्री ऑफ रीजनरेशन है, बहुत जल्दी रीजनरेशन करता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर एक प्लेनेरिया है किसी से दो पार्ट में, तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, तो हर पार्ट इंडिविजुअली ग्रो करके एक नया प्लेनेरिया बना देता है। इस प्रोसेस को पता है क्या बोलते हैं, मॉर्फेलेक्सिस बोलते हैं। This is known as morphallaxis, कि जो एक ब्रोकन पार्ट है वो नया एनिमल रीजनरेट कर देगा, होल बॉडी हो जाएगी फ्रॉम द फ्रेगमेंट से। नेक्स्ट।
नेक्स्ट पे आ जाओ बेटा। A marine cartilaginous fish that can produce electric current. Electric current कौन प्रोड्यूस करता है? तो electric current is produced by torpedo, है ना। टॉर्पीडो क्या करेगी? इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करेगी। ये मराइन फिश होती है, समुद्र में रहती है, इस इलेक्ट्रिसिटी डिस्चार्ज करती है जिससे झटका लग जाता है इसके प्रे को, ठीक है। Dorsal side of the trunk, यहाँ पे पीछे के साइड इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। Next, which of the following are correctly matched? Correctly matched कौन सा है? जो बिल्कुल करेक्टली मैच्ड है वो आपको बताना है, ठीक है। House fly, butterfly, tsetse fly और सिल्वर फिश इंसेक्टा को बिलोंग करते हैं, सही बात है। जो स्पाइनी एंट ईटर है आपका इकाइडना, ये क्या है? मैमल है, ठीक है। सी अर्चन और सी कुकुम्बर आपके हो जाएंगे इकाइनोडर्मेटा, पर ये जो स्पाइनी एंट ईटर है ना, ये आपका प्रोटोथेरियन मैमल है, तो ये करेक्ट नहीं है। दूसरा, दूसरे पे आ जाओ, सिल्वर फिश जो होती है यहाँ पे ये इंसेक्ट है, it is not Pisces. Cuttle fish mollusc है, ठीक है, कटल फिश मोलस्क है, तो इसीलिए ये भी सभी पाइसेस में नहीं आते हैं। फिर अगले पे आ जाओ, सेंटीपिड, मिलीपीड और क्या बोलते हैं स्पाइडर और स्कॉर्पियन, ये सब अलग अलग क्लासेस को बिलोंग करते हैं, ठीक है, आर्थ्रोपोडा के, इसीलिए हमने फिर इंसेक्टा वो ऊपर वाला ज़्यादा अप्रोप्रिएट था इसलिए वो लगाया। विच ग्रुप ऑफ, क्यों मतलब जैसे देखो सेंटीपिड है वो चिलोपोडा में आएगा, मिलीपिड आएगा डिप्लोपोडा में, स्कॉर्पियन और स्पाइडर आएगा एराक्निडा में। तो हम चाह रहे थे कि पहले में तो कोई भी एक्सेप्शन नहीं है, इसीलिए हमने फर्स्ट लगाया। सेम फाइलम को बिलोंग करते हैं, कौन सेम फाइलम को बिलोंग करेगा? तो जो प्रॉन है बेटा, स्कॉर्पियो है और लोकस्ट है, ये सभी आर्थ्रोपोडा को बिलोंग करेंगे, तो ये तीनों सेम फाइलम को कर रहे हैं। अब यहाँ पे स्पॉन्ज पॉरीफेरा को कर रहा है, सी एनिमोन सिलेंट्रेटा को कर रहा है और आपका स्टारफिश इकाइनोडर्मेटा का कर रहा है। तो मलेरियल पैरासाइट प्लाज्मोडियम, ये तो प्रोटोजोन है, अमीबा प्रोटोजोन है और ये आपका हो जाएगा आर्थ्रोपोडा, ये भी नहीं है। अर्थवॉर्म हो जाएगा एनालिडा, पिनवॉर्म हो जाएगा एस्केलीमेंथिस और टेपवॉर्म प्लेटीहेलमिन्थिस, इसीलिए ये भी नहीं होगा। चलिए match the column, question number 22, ये आपको मैच करना है कि कौन सा बिल्कुल सही है, कौन सा बिल्कुल सही है ये आप लोगों को बताना है। बहुत इजी क्वेश्चन है बेटा। तो इसमें क्या होगा कि जो पेट्रोमाइजोन है ये एक्टोपैरासाइट है और किसको बिलोंग करता है? साइक्लोस्टोमेटा को बिलोंग करता है, इट बिलोंग्स टू साइक्लोस्टोमेटा, ठीक है। Next question number 23, represents arthropoda. Arthropoda को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है? आर्थ्रोपोडा कौन सा है इसमें से? तो जो आर्थ्रोपोडा होगा वो हो जाएगी आपकी सिल्वर फिश, ठीक है।
लार्जेस्ट फाइलम होती है, इसी में सारी चीज़ें आती है। लेपिस्मा बोलते हैं सिल्वर फिश को, क्या बोलते हैं? लेपिस्मा बोलते हैं। Next question number 24, the characteristic of class Reptilia are. Reptilia के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक होते हैं बताइए। तो बॉडी मॉइस्ट नहीं होती है बेटा, एयर ब्लैडर नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, तो ये होगा आखिरी वाला कि जो रेप्टिलिया होता है इसमें बॉडी किससे कवर्ड होती है? ड्राई और कॉर्निफाइड स्किन से। स्केल्स होती है एपिडर्मल, और इनके पास एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते हैं, ठीक है, इनके पास एक्सटर्नल ईयर्स नहीं होते, इनके पास horn, horny epidermal scale, shield, plate and scutes होती हैं, एक्सटर्नल ईयर नहीं होते हैं। ओनली बाय सेक्सुअल मीन, इसमें से कौन सा ऐसा है जो सिर्फ और सिर्फ सेक्सुअल मीन्स से ही करता है रिप्रोडक्शन? तो जो टीनोफोरा होते हैं बेटा, टीनोफोरा में ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन एब्सेंट होता है। ये मोनोइशियस होते हैं, एक ही में मेल और फीमेल है। फर्टिलाइजेशन क्या होता है? एक्सटर्नल होता है, ठीक है। निडेरिया में एसेक्सुअल भी हो जाएगा बडिंग से, और पॉलिप और उसमें मेड्यूसा बना बना के ये सेक्सुअल भी कर लेगा। Same with the sponges. Correctly matched with the characteristic, correctly matched कौन सा है? ठीक है, तो करेक्टली मैच्ड हो जाएगा हमारा कि जो डक बाइल्ड प्लेटिपस होता है ये ओवीपेरस है फिर भी मैमल है, तो ये हमारा सही है। This is going to be right. कैसे? तो बाकी क्यों गलत है? तो जो मिलीपीड होता है ये बिलोंग करता है डिप्लोपोडा को, ठीक है, it will belong to Diplopoda, ठीक है, पहली चीज। सी एनिमोन जो होता है बेटा ये ट्रिप्लोब्लास्टिक नहीं है, ये डिप्लोब्लास्टिक है, इसके दो जर्म लेयर होते हैं। और जो सिल्वर फिश है लेपिस्मा, ये किसको बिलोंग करता है? नॉन कॉर्डेटा को बिलोंग करता है, है ना, क्योंकि इट इज एन इंसेक्ट, तो इसीलिए डी वाला ही सही होगा। Shark and dog fishes differ from skates and ray because, तो जो शार्क एंड डॉग फिशेस होते हैं इनकी सिलेंड्रिकल बॉडी होती है, लेकिन जो स्केट्स और रेज होते हैं इनके बोथ पेक्टोरल फिन्स फ्यूज्ड होते हैं, तो it gives wing like appearance और कोई डिस्टिंक्ट बॉडी फॉर्म नहीं होता है, ठीक है, तो the answer will be D. Which of the following is one of the path followed by the air और O2 during respiration in the adult male Periplaneta americana? Cockroach की बात कर ली इन्होंने, कॉकरोच के लिए कौन सा स्टेटमेंट राइट है? Which is right about cockroach? हमारे कॉकरोच भैया के लिए सही स्टेटमेंट बता दीजिए, क्वेश्चन नंबर 28। तो इसके स्पाइरिकल्स होते हैं मेटाथोरैक्स में, trachea, tracheoles, oxygen diffuses into the cells.
Pheretima and its closed close relatives derive nourishment from. ये अपना नरिशमेंट मतलब खाने पीने का कैसे बंदोबस्त कर रहे हैं ये लोग? क्वेश्चन नंबर 29। तो फेरेटीमा मतलब हमारा अर्थवॉर्म। अर्थवॉर्म क्या होता है? डेट्रीवोर होता है, इट इज़ अ डीकम्पोजर। तो आपको भी पता है कि कैसे करेगा ये, डीकेइंग फॉलन लीव्स को खाएगा, ऑर्गेनिक मैटर को खाएगा, ठीक है। Next, in which of the following the genus name, its two characters and its phylum are not correctly matched. ठीक है, करेक्टली मैच्ड नहीं है ये आपको बताना है, थोड़ा सा भले टाइम ले लीजिए पर इसको सही सॉल्व करना है। I am checking the comment box बेटा, you all are replying very nicely, बहुत अच्छे। हाँ, इसका आंसर करेंगे अब हम लोग। तो जो पाइला होता है बेटा ये फाइलम मोलस्का को बिलोंग करता है, ठीक है, लेकिन इसकी जो बॉडी होती है it is not segmented, it is unsegmented with a distinct head, muscular foot and visceral hump, ठीक है। तो ये अपना क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट है। Next, which of the following pair of animal are similar to each other pertaining to the feature stated against them. कौन सा करेक्ट है हमें ये बताना है, ठीक है। तो जो सी हॉर्स होता है बेटा, ये देख रहे हो आप, सी हॉर्स, ये हिप्पोकैम्पस होता है, और जो फ्लाइंग फिश है ये आपकी एक्सोसीटस होती है, इट इज एक्सोसीटस, ठीक है। तो इसके बारे में बताया है कि ये किसको बिलोंग करते हैं, ऑस्टी इक्थाइस को बिलोंग करते हैं, जो सुपर क्लास होती है पाइसेस की। इनके पास कितने चेम्बर्ड हार्ट होता है, they have two chambered heart, one auricle and one ventricle, और कोल्ड ब्लडेड होते हैं, तो ये अपना सही होगा, बाकी गलत है। Which of the following categories of animal is correctly described with no single exception in it. कोई सिंगल एक्सेप्शन ही नहीं है और मैच करा है इसको, नो सिंगल एक्सेप्शन, कोई एक्सेप्शन नहीं है, ऐसा हो सकता है क्या? ठीक है, तो शुरू से करते हैं बेटा कि जो हार्ट होता है तीन चेम्बर्ड होता है रेप्टाइल्स में, लेकिन इसका एक्सेप्शन है क्रोकोडाइल, तो इसका तो एक्सेप्शन हो गया। स्पॉन्जेस के बारे में बात करते हैं कि जो स्पॉन्जेस होते हैं बेटा जनरली मराइन होते हैं, है ना, लेकिन फ्रेश वाटर भी होगा जैसे स्पॉन्जिला, तो इसका भी एक्सेप्शन हो गया। सभी मैमल विविपेरस होते हैं, लेकिन आपको भी पता है कि प्लेटिपस ओविपेरस है, मतलब ये विदाउट एक्सेप्शन बच गया। What will you look for to identify the sex organ of the following? Sex organ कैसे आइडेंटिफाई करोगे? तो अगर हम एस्कैरिस को देखें तो जो टेल एंड रहेगा वो स्ट्रेट रहेगा फीमेल में, तो ये गलत है कि कर्व रहेगा, मेल में कर्व रहता है, फीमेल में अपना स्ट्रेट रहेगा। फिर हम अगर हम बात करें कॉकरोच की, तो एनल सरकाई तो मेल में भी प्रेजेंट है, फीमेल में भी प्रेजेंट है। मेल में एनल स्टाइल अलग होती है, ठीक है। फिर अगर हम इसकी बात करते हैं, किसकी बात करते हैं, फ्रॉग की, तो इसमें क्या होते हैं कि जो कॉपुलेटरी पैड होते हैं, रफ पैचेस होते हैं, तो मेल में जो रहेगा स्ट्रांगली ग्रिप करने के लिए फीमेल को आर्मपिट होंगे by the means of these pads, ठीक है। और हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे कि जो क्लेस्पर होगी इसमें क्या होगा, मेल शार्क के पास क्लेस्पर होंगे in the case of the, मतलब पेल्विक फिन्स रहते हैं, इनर पेल्विक फिन्स उनमें रहता है, बाकी सारे रॉन्ग है, सिर्फ यही क्या हो जाएंगे हमारा करेक्ट हो जाएगा। Next, which of the following group animal is correctly matched with its characteristic feature without an exception? फिर से पूछा है कि एक्सेप्शन नहीं होना चाहिए, तो यही बात है बेटा, यहाँ एक्सेप्शन है क्रोकोडाइल का, यहाँ पे भी एक्सेप्शनल है। अब आपने देखा क्वेश्चन कैसे रिपीट होते हैं, जब हमने सेशन शुरू करा था तब ये वाला क्वेश्चन आया था ना NEET 2016 या 17 में, और ये वाला क्वेश्चन 11 से ही लिया गया है, NEET 2011 में भी यही क्वेश्चन आया। इसीलिए बोलते हैं बेटा कि previous year questions are very much important. Daily रात को आठ बजे आके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करना है हमें, ठीक है। तो अब यही दिक्कत है बेटा कि ये चीज़ मैं आपको समझा चुकी हूँ कि इस ये ही सही है विदाउट एक्सेप्शन, बाकी सबके exception I have already discussed. दो कैरेक्टर बता दो करेक्टली मैच्ड, दो कैरेक्टर विथ करेक्टली मैच्ड बताइए। अब इसमें भी क्या होगा बेटा, कुछ भी करेक्ट नहीं होगा, ये भी रॉन्ग क्वेश्चन आया था, तो कुछ कुछ क्वेश्चन गड़बड़ आ जाते हैं नीट में। जैसे एस्केरिस है, ये किसको बिलोंग करता है, एस्केलीमेंथिस को और निमेटोड को बिलोंग करता है, यही बात खत्म हो जाती है, ठीक है। फिर जो सेलेमेंड्रा है, ठीक है, ये किसका मेंबर है, एम्फीबिया का है, लेकिन इसमें टिम्पैनम नहीं होता है, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। फिर जो टेरोपस है, ये मेमेलिया को तो बिलोंग करता है, लेकिन ये ओवी पैरस नहीं, ये वीवी पैरस होता है, इसीलिए ये भी गलत हो गया। और जो ओरेलिया है, सिलेंट्रेट को बिलोंग तो करता है, पर इसमें टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है, ना कि ऑर्गन लेवल। इस तरीके से चारों ही इनकरेक्ट हो गए यहाँ पे, ठीक है। Totally wrong about the occurrence of the notochord. Notochord के बारे में रॉन्ग स्टेटमेंट कौन सा है, ये बताना है आपको। What is wrong? तो ऐसा है कि एक टाइम पे तो हमारे पास नोटोकॉर्ड रहेगी ना, थ्रू आउट द लाइफ क्यों एब्सेंट रहेगी? ह्यूमन मैमल्स होते हैं जो कॉर्डेट्स होते हैं, कॉर्डेटा के पास नोटोकॉर्ड होती है, या तो थ्रू आउट द लाइफ होगी या तो अर्ली एम्ब्रियोनिक पीरियड में होगी, ठीक है, लेकिन होगी जरूर, थ्रू आउट एब्सेंट नहीं रहती है कॉर्डेट्स में।
फिर आ जाओ थर्टी सेवन, इसमें आपको ट्रू और फॉल्स बताना है अबाउट दी फ्रॉग। फ्रॉग के बारे में ट्रू और फॉल्स बताना है, although frog is not in the syllabus, लेकिन अगर आ गया तो हम मना नहीं कर पाएंगे, पर फ्रॉग छोड़ दो बेटा, then why to worry about something that is not in our syllabus, right. चलिए इस वाले क्वेश्चन पर आ जाएं, थर्टी एट, थर्टी एट पे आ जाएंगे आप लोग जल्दी से। कौन सा स्टेटमेंट सही है आपको ये बताना है, कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो इसमें जो सी और डी है ये मेरे को लग रहा है ट्रू सिलोमेट्स हैं, है ना। एस्केलीमेंथिस के बाद सिलोम आने लग जाती है, तो ये हो गया आपका आर्थ्रोपोडा, इसमें तो हो गई, ऑक्टोपस में भी होगा ही होगा, ठीक है। तो ये दोनों में क्या हो जाएंगी, ट्रू सिलोम्स हो जाएंगे। एनालिडा, आर्थ्रोपोडा, मलस्का, इनमें ट्रू सिलोम्स होते हैं। Next, ureter act as urinogenital duct in, ureter urinogenital duct की तरह एक्ट करते हैं किसमें, मेल फ्रॉग्स में, ठीक है। One example of having of animals having a single opening outside the body जो माउथ और एनस की तरह एक्ट करती है, इसको सैक लाइक बॉडी प्लान बोलते हैं। तो जो प्लेटी हेलमेंथिस होते हैं, है ना, जो प्लेटी हेलमेंथिस होते हैं, जो फ्लैट वॉर्म होते हैं, जैसे फेसियोला हिपैटिका हो गया ये फ्लैट वॉर्म, इसकी सिंगल कैविटी है, खाना अंदर आएगा भी यहीं से और जाएगा भी यहीं से, ठीक है। तो ये सिंगल ओपनिंग माउथ और एनस दोनों की तरह काम करती है, इसको ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान बोलते हैं। It is in flatworm. Next question number forty one, about all the four of the Spongilla, leech, dolphin and penguin is correct. ठीक है, सभी के बारे में क्या करेक्ट है, या फिर मतलब ऐसा कुछ स्टेटमेंट करेक्ट बताओ। तो देखो स्पॉन्जिला के पास कॉलर साइड है, कोएनोसाइट, लीच, डॉल्फिन और पेंगुइन में ये नहीं मिलेंगे, है ना। सिमेट्री हो सकता है कॉमन हो जाए, फ्रेश वाटर मराइन कॉमन हो जाए, पर ये चीज़ कॉमन नहीं होगी। ट्रिप्लोब्लास्टिक कौन से हैं जिसमें थ्री जर्म लेयर्स हैं? थ्री जर्म लेयर्स किस में होती है? तो three germ layers are found in the Platyhelminthes से आना शुरू हो जाएगी, फ्लैटवॉर्म से आना शुरू हो जाएगी। कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Which of the following statement is correct? Correct statement बताना है आपको क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का। तो देखो जो राउंड वॉर्म्स होते हैं, जो एस्केलीमेंथिस होते हैं, इनमें सूडोसिलोम होती है, मतलब ऐसी coelom that is not lined by mesoderm. अब टाइम आ गया है उन बच्चों को शाउट आउट देने का जो कब से सही आंसर कर रहे हैं, तो आ जाइए जरा शाउट आउट देते हैं हम उन लोगों को जो कब से सही आंसर कर रहे हैं। Very good Anita, Nikita, Maria, Aditi, Siya, Robin, Chirangshi, Ajay, Sanskriti, Shivang, Piyali, Manish, Sahil, ठीक है।
Riya, Ajita, Sneha, Neha, Nikita, Gitika, Indresh, Sonarika, Mine, Deepali, Suhel, Siya, Somu, Vivek, Janvi, Rimjhim, Vishal, very good. चलिए क्वेश्चन नंबर 44 पर आ जाते हैं अब हम लोग। क्वेश्चन नंबर 44 क्या बताता है? करेक्टली मैच, तो अर्थवॉर्म क्या हो जाएगा? Pharyngeal, integumentary and septal nephridia, ऐसा हो जाएगा क्या? क्वेश्चन नंबर 44 बताइए, 44 का क्या हो जाएगा? वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट पर आ जाते हैं। बेटा एक्चुअल में क्या होता है कि जो नेफ्रीडिया है ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन है अर्थवॉर्म का। तीन टाइप के नेफ्रीडिया होते हैं, सेप्टल, इंटेग्यूमेंट्री और फेरेंजियल नेफ्रीडिया। ठीक है, डिफरेंट पोजीशन पे होते हैं, स्ट्रक्चर में वैरी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 45, क्रोकोडाइल और पेंगुइन वेल से सिमिलर है and dog fish is similar to which of the following feature? Dog fish किससे सिमिलर होगी? डॉग फिश किससे सिमिलर होगी बताइए। तो मतलब इनमें क्या चीज़ है? तो देखो एनिमल जो कॉर्डेटा को बिलोंग करते हैं इनके पास नोटोकॉर्ड होता है, डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड होता है, पेयर्ड फेरेंजियल गिल स्लिट्स होते हैं। क्रोकोडाइल, पेंगुइन और वेल और डॉग फिश ये सभी कॉर्डेट्स हैं, तो सभी के पास गिल स्लिट्स है ना, या तो एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में होंगे या तो अभी होंगे, इसीलिए जो पेयर्ड गिल स्लिट्स हैं ये प्रेजेंट है सभी एनिमल में किसी ना किसी लाइफ की स्टेज पे। Which of the following group of animal are bilaterally symmetrical and triploblastic? Bilaterally भी है और ट्रिप्लोब्लास्टिक भी है, बताइए। बायलेटरली भी है, ट्रिप्लोब्लास्टिक भी है, कौन होगा बेटा? Question number 46, it will be Aschelminthes, है ना। ये तो अपने डिप्लो हैं, ये सारे, ये एक ही है जो ट्रिप्लो है, ऐसे भी लगा सकते थे। लाइव अर्थवॉर्म को आपने प्रिक कर दिया, लाइव अर्थवॉर्म है, जिंदा अर्थवॉर्म को आपने क्या कर दिया, प्रिक कर दिया, ठीक है, तो छेद कर दिया, ऐसा चुबा दिया, तो क्या निकलेगा उसकी बॉडी से? सीलोमिक फ्लूइड निकलने लगेगा अगर गट डैमेज हो गई तो। जॉलेस फिशेस कौन सी है? इसमें से जॉलेस फिशेस कौन सी है? वेरी गुड, तो it is lamprey and hag fishes. तो जो एग्नाथा ऐसी सब फाइलम है जिसमें क्या होगा, सुपर क्लास बोल देंगे मराइन की, सकिंग माउथ होंगे इसके पास, लैम्प्रे, हैगफिश, साइक्लोस्टोमेटा जो पैरासाइट्स या फिर स्कैवेंजर्स होती है। Which of the following in bird indicates their reptilian ancestry? Reptilian ancestry कौन शो करता है? तो एक्चुअल में बर्ड्स के पास भी स्केल्स होते हैं, पता है आपको बर्ड्स क्या है?
रेप्टाइल से ओरिजिनेट हुए हैं, ठीक है। तो रेप्टिलियन एंसेस्ट्री का क्या चीज़ है कि इनके पास क्या मिलेगा आपको, हॉर्नी एपिडर्मल स्केल्स मिलेगी lower part of their leg और फीट में, ठीक है। एस्कैरिस इज कैरेक्टराइज्ड बाय, एस्कैरिस इसके पास क्या होता है, एस्कैरिस के पास सूडोसिलोम होती है, ना ट्रू सिलोम ना फॉल्स सिलोम, ठीक है। इसके पास क्या हो जाएगी, सूडोसिलोम हो जाएगी और मेटामेरिक सेगमेंटेशन भी क्या होगा, नहीं होगा इसके पास, ठीक है। Without showing any metamerism Ascaris will exist. Correctly match बताना है क्वेश्चन नंबर 51, करेक्टली मैच बताना है आपको। तो जो स्कॉर्पियन, स्पाइडर और कॉकरोच हैं, ठीक है, ये आर्थ्रोपोडा को बिलोंग करेंगे, ये इन्वर्टिब्रेट्स रहेंगे, ventral solid central nervous system रहेगा, डॉर्सल ब्रेन और nerve ring with double ventral cord. ये सही है बेटा, ये सही नहीं है, ठीक है, ये सही है, सेम उसको बिलोंग भी कर रहे हैं। Which of the following pair of, अच्छा करेक्ट है, फिर से आपको करेक्ट ही बताना है। Which one is correct, which one will be correct, कौन सा करेक्ट होगा? ये वाला तो सॉल्व कर लिया ना बेटा हमने, हाँ, कि इसका आंसर हो जाएगा ए। इसका बताओ करेक्ट आंसर क्या है। ये थोड़ा सा ऐसा नहीं लग रहा जैसे इवोल्यूशन का क्वेश्चन आ गया है, है ना। This question is of evolution. ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, वेरी गुड। चलिए, correctly matched with its two general characteristic. तो जो आर्थ्रोपोडा होता है बेटा, लार्जेस्ट फाइलम होगा, इसके ऊपर एक आउटर लेयर होगी, है ना, एक्सोस्केलेटन काइटिन का बना होगा, सेगमेंट होते हैं हेड, थोरैक्स एंड एब्डोमेन। तो ये आंसर हो जाएगा। रेस्पिरेशन ट्रैकिया से होती है, ट्रैकियो ट्रैकियल ट्यूब्स से होती है, स्पाइरेकल्स इसकी ओपनिंग होती है। Not a character of phylum Annelida, Annelida का कैरेक्टर नहीं है। देखो सूडोसिलोम मिलता है एस्केलीमेंथिस में, एनालिडा में तो ट्रू सिलोम आने लगता है। एनालिडा में क्या हो जाएगा, ट्रू सिलोम आने लगेगा। देखो आपको नहीं लग रहा बेटा मोर और लेस सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, है ना, रिपीट होने लगी हैं चीज़ें जो हमने आगे दस बीस क्वेश्चन करे उसके बाद रिपीट हो रहा है, इसीलिए बहुत इंपॉर्टेंट है इसको सॉल्व करना, है ना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए पी वाई क्यू सॉल्व करना। नेक्स्ट पर आ जाते हैं, करेक्टली मैच्ड कौन सा है, इसमें से करेक्टली मैच्ड कौन सा रहेगा बताइए।
Which one is going to be correctly matched? 55। ठीक है, तो क्रोकोडाइल के पास चार चेम्बर्ड हार्ट है, ओबेलिया में मेटाजेनेसिस है, लीमर थीकोडोंट है। ये सब क्या हो जाएंगे हमारे, करेक्टली मैच्ड हो जाएंगे। फिर ये गलत क्या हो गया यहाँ पर, विच वन इज रॉन्ग? ठीक है, सी अर्चिन के पास कैसे पैरापोडिया होगी, एनालिड्स में होती है ना पैरापोडिया। तो थीकोडोंट मतलब टीट एम्बेडेड है इन दी जॉ सॉकेट। ठीक है, which one of the following is a matching pair of a body feature and the animal possessing it? Correct बता दो। तो वेंट्रल नर्वस सिस्टम लीच में होता है, क्या ये सही है क्या, है ना? Ventral nervous system will be present in the leech. Parrot, platypus और कैंगरू के बारे में क्या सही है? ठीक है, तो एक्चुअल में पैरट, प्लेटिपस और कैंगरू ये सभी क्या है, वार्म ब्लडेड हैं। इसका मतलब क्या होता है कि कांस्टेंट रहेगा बॉडी टेम्परेचर, भले ही इन्वायरमेंट का टेम्परेचर कितना भी क्यों ना चेंज हो जाए। True about Nereis, scorpion, cockroach and silver fish. देखो कितनी बार क्वेश्चन आया बेटा सिल्वर फिश वाला, क्या समझ पा रहे हो? इन सभी में क्या होगा, इन्वर्टिब्रेट्स हैं, इसीलिए इन सभी में डोर्सल हार्ट होगा, इसीलिए पीवाईक्यूज पढ़ना चाहिए, so much of repetition. Biradial symmetry और lack of cnidoblast are the characteristic of. तो जो टीनोफोरा होती है, स्मॉल फाइलम्स होती है, मराइन होती है, इन्वर्टिब्रेट होती है। टीनोप्लाना और ये बिरोई, ये किसको बिलोंग करते हैं, टीनोफोरा को बिलोंग करते हैं। इसमें बाय रेडियल सिमेट्री होती है, ये कॉम्बिनेशन होता है रेडियल और बायलेटरल सिमेट्री का। इसके पास निमेटोसिस्ट होते हैं, ठीक है, समझे क्या? Next, two common characteristic found in centipede, cockroach and crab. तो सेंटीपीड, कॉकरोच और क्रैब सभी फाइलम आर्थ्रोपोडा को बिलोंग करते हैं, इसीलिए इनके पास जॉइंटेड लेग्स होंगे, काइटिनस एक्सोस्केलेटन होगा, बायलेटरल सिमेट्री होगी, मेटामेरिक सेगमेंटेशन होगा, हीमोसील और ओपन ब्लड वैस्कुलर सिस्टम होगा। Set of animal do all the four give birth to young one. कौन कौन से वीवी पैरस है आप लोगों को ये बताना है, विच इज वीवी पैरस। ठीक है, तो जो कैंगरू है, हैच डॉग है, डॉल्फिन है, लॉरिस है, ये मैमल्स हैं, इसीलिए ये क्या करते हैं, यंग वन को बर्थ देते हैं। ऑस्ट्रिच और कीवी बर्ड है, एग ले करेंगे। प्लेटिपस मोस्ट प्रिमिटिव मैमल है, प्रोटोथेरियन है, एग ले करेगा। ठीक है, तो बेटा आज का क्लास हम यही फिनिश करते हैं। कल बचे हुए सिक्सटी क्वेश्चंस हम सॉल्व करेंगे। तो कल शाम को फिर आपको आठ बजे आना है, बचे हुए सिक्सटी क्वेश्चंस हम करेंगे Animal Kingdom से।
Is that clear? बहुत मजा आया आज, सभी बच्चों ने बढ़िया आंसर करा। आज का session बढ़िया लगा हो तो do like the video. अभी 9 बजे एक और session है टेंथ वालों के लिए। अगर आपका कोई भाई बहन फ्रेंड टेंथ में है, रिजल्ट के बारे में जानना है तो वो 9 बजे आ सकता है। Very good Nikita, Sneha, Sahil, Anu, Shalu, Ajay, MJ, Sonarika, Snigdha, Shalu, Anuj, Piyali, Sonarika, Kashish, Ajita, Neha, Gayatri, Abhishek, Strawberry, Janvi, Siya, Snigdha, Ajay, Prerna, Kashish, Vivek, Rimjhim, Pooja, Manju, fact king, Pankaj, mine, Pooja, very good, बहुत अच्छा परफॉर्म किया आपने। कल रात को 8 बजे फिर मिलेंगे and don't forget to like the session. Tata, bye.